दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams यूट्यूब चैनल पर। प्यारे साथियों, रीट 2022 की घोषणा हो चुकी है और साथ ही फ़र्स्ट ग्रेड और /2nd grade के बारे में भी देखिए चर्चाएँ चल रही हैं, तो बच्चे कन्फ्यूज़न में हैं। निश्चित तौर पे होना भी चाहिए क्योंकि तीनों वैकेंसी एक प्रकार से एक साथ डिक्लेयर लगभग हो चुकी हैं। अब रीट 2022 जो वो उसकी डेट भी अपने को पता है, 14 और 15 मई जो मुख्यमंत्री जी के द्वारा कल घोषणा कर दी गई थी। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप दिमाग में ये न रखें कि रीट का, रीट 2022 का एग्ज़ाम मई में न, नहीं होगा। उसका कारण ये है कि जो डेट्स अपने को दी गई हैं, अब होगा या नहीं होगा वो आगे की बात है, सरकार के ऊपर डिपेंड करता है, बट अपने को डेट्स मिली हैं उसी के हिसाब से अपने को चलना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अपन ये बात करेंगे कि किसको किस एग्ज़ाम की तैयारी करनी चाहिए और क्यों करनी चाहिए। थोड़ा सा आपका कन्फ्यूज़न दूर करने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा जितने भी बच्चे जो आपके रीट 2021 में इस चैनल से पढ़े हैं, साइंस मैथ में हो चाहे एसएसटी या किसी में भी, अगर उनके 120 प्लस नंबर बने हैं तो वो rpscexamswithak नाम से जो मेरी email आईडी है वहाँ पे मुझे मेल ज़रूर करें अपने मोबाइल नंबर, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी जो है वो किसको करनी चाहिए। देखिए मेरे हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ मैं आपको, यहाँ पे आपको ठीक लगे तो ऐसा कीजिएगा, अदरवाइज कोई ज़बरदस्ती इसमें देखिए नहीं है, ठीक है। फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी वो लोग करें जो एक तो जॉब लग चुके हैं, यानी कि जॉब लगे हुए हैं और वो आगे तैयारी करना चाहते हैं, जैसे कोई थर्ड ग्रेड में लगा है या /2nd grade में लगा है और वो फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करना चाहता है तो उसको तो कोई समस्या ही नहीं है, वो आराम से फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी कर, कर सकता है, कॉमन सेंस की बात है। दूसरी, जिन बच्चों के नंबर रीट 2021 में 125 प्लस हैं या फिर उनके जो ओवरऑल जो परसेंटेज बीएससी या बीएससी या बीए प्लस रीट के जो अंक जोड़ने पर जो परसेंटेज बनता है, अगर जनरल में है तो 82% से ऊपर बन रहे हैं, अगर ओबीसी में है तो 80% से ऊपर बन रहे हैं, अगर एससी में है तो 78 या 79% से ऊपर बन रहे हैं, या एससी में है तो सॉरी एसटी में है तो 76 या सॉरी 77 या 78 के आसपास नंबर अगर बन रहे हैं तो वो तैयारी कर सकते हैं फ़र्स्ट ग्रेड की, क्योंकि उनका सिलेक्शन मेरे हिसाब से साथी हो जाएगा। ये मैं मेरा व्यू बता रहा हूँ, बाकी देखिए कट ऑफ अभी आई नहीं है, मेरे हिसाब से ऐसा उनको करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में अगर बात करें अपन आर्ट्स वालों के लिए, तो जो बच्चे आर्ट्स में हैं, ठीक है, और जिनकी पहले ही फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी की हुई है, एक आधे नंबर से रहे हैं, उन लोगों को तो ज़रूर फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि रीट में और आपके फ़र्स्ट ग्रेड में दोनों में अगर आप कंपैरिजन करोगे तो फ़र्स्ट ग्रेड जो एसएसटी के जो पद हैं वो हमेशा आपको लगभग अगर सभी सब्जेक्ट को मिला दें तो आपको फ़र्स्ट ग्रेड में हमेशा ज़्यादा दिखाई देंगे साथियों, ठीक है, क्योंकि सारे सब्जेक्ट एक जगह हो जाते हैं आर्ट्स के तो आपके रीट में, बट वहाँ अलग अलग आते हैं, वैकेंसीज भी अच्छी आती हैं, तो डेफिनेटली उनके लिए तो फिर फ़र्स्ट ग्रेड बेस्ट है। तो मेरे हिसाब से उनकी समस्या भी सॉल्व हो गई। अब बात करते हैं साइंस वालों की।
जो मैंने अभी शर्तें बताई जो इनमें शामिल नहीं है, जैसे रीट में 120 या उससे कम नंबर हैं, ठीक है 125 से थोड़े कम नंबर हैं, ग्रेजुएशन में ठीक नहीं बन रहे हैं, मिला जुला के आंकड़ा जो है वो 78 परसेंट के आसपास बैठ रहा है, ठीक है। तो देखिए 120 से कम वाले ही रीट 2022 की तैयारी करें, साइंस वाले। पहली बात, रीट 2022 की तैयारी 120 अंक जिनके ऊपर आए हैं वो मेरे हिसाब से उनको देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये सर्टिफिकेट आपका 2022 की वैकेंसी में भी काम में आ जाएगा, ठीक है। और 120 से कम अंक वाले तैयारी ज़रूर करें साथियों, अपने अंकों को बढ़ाने के लिए ज़रूरी है। रीट 2022 में साइंस वालों के लिए बात है, ठीक है। आर्ट्स वालों पे भी ये चीज़, सेम चीज़ लागू होती है। इसके बाद में बात करते हैं तो ये फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वाले हो गए अपने, ठीक है। बाकी आप देखोगे फ़र्स्ट ग्रेड में जो साइंस की जो पोस्ट है वो भी आप, आपको पता ही है कितनी आई है। बहुत ही ऊँट के मुंह में एक प्रकार से जीरे वाली बात हो गई है। और रीट में आप और फर्स्ट /2nd grade में भी जो साइंस की वैकेंसी वास्तव में ज़्यादा आती है। /2nd grade की बात करें तो साइंस वालों के लिए यहाँ /2nd grade में फ़ायदा है, बट कौन दे, कौन जो है वो /2nd grade को करे। तो जो लोग रीट में अच्छे अंक लेकर के आए हैं, एक सौ बीस से ऊपर है, मेरे हिसाब से उनको अटेम्प्ट करना चाहिए। फर्स्ट /2nd grade आपका साइंस से है तो साइंस से करिए, मैथमेटिक्स से मैथमेटिक्स से करिए, दोनों में वैकेंसी देखिए अच्छी आएंगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। इसके अलावा अगर अपन बात करें आर्ट्स के सब्जेक्ट की, तो वहाँ बेटर रहेगा कि आप /1st grade को ट्राई करें या फिर रीट को ट्राई करें, यह आपका डिसीजन है। /2nd grade में आपको जाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वैकेंसीज कम रहेंगी डेफिनेटली, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं। बाकी कोई रिटायर्ड अगर फौजी है तो वो /1st grade /2nd grade को देख सकता है, रीट को उसको देख उनको सॉरी उनको देखने की रीट को देखने की आवश्यकता नहीं है उनको, वो देख सकते हैं अपने /2nd grade और /1st grade को, ठीक है। इसके अलावा रीट सेलेक्टेड अगर कोई है, अच्छे अंक लेके आया तो वो तो जाहिर सी बात है, साइंस है तो उनको /2nd grade को देखना चाहिए /1st grade की बजाय, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो /1st grade और सेकंड के लिए साबित होती हैं। और रीट की रीट 2022 की तैयारी कौन करे, इसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो रीट 2022 की तैयारी वो बच्चा कर सकता है जिसके रीट 2021 में 120 से कम अंक हैं, वो तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से उसको रीट 2022 की तैयारी करनी चाहिए। अगर एग्जाम मई में नहीं भी होता है, पहली बात तो होगा, ठीक है, अगर कोई समस्या नहीं आती। दूसरी बात, अगर नहीं भी होता है, क्योंकि ये गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है, अपन नहीं बता सकते इसमें। बाकी जो डेट दे दी है आपको वो आपको माननी चाहिए साथियों, इसमें यही है। तो 2022 की तैयारी जो है रीट की वो लोग करें जिनके 120 से कम अंक हैं, ठीक है, नंबरों को उनको बढ़ाना चाहिए। दूसरी बात अगर अपन करें एक तो हाँ 120 से कम अंक वाले करें, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है रीट 2022 में अगर आपके 21 में 120 प्लस अंक हैं और आपका अंक नंबर नहीं आए तो रीट 2022 में आप अप्लाई कर सकते हो और आपके अच्छे अंक 120, क्या पता 2022 में पेपर जो वो टफ आ जाए या हो सकता है सिंपल भी आ जाए, बट ये अपन नहीं बोल सकते, बट हाँ 120 से जो नीचे उनको तो ज़रूर करनी है, ठीक है। इसके अलावा रीट 2021 में हाँ बता दिया मैंने, न्यू स्टूडेंट्स जो हैं बीएड सेकेंड ईयर वाले, जैसे अभी जो आए हैं फ़र्स्ट ईयर से अभी सेकेंड ईयर में आए हैं, वो बच्चे ज़रूर से ज़रूर तैयारी करें रीट 2022 की। और जो बच्चे बीएड फ़र्स्ट ईयर में भी हैं उनको भी तैयारी करनी चाहिए। बाई चांस अगर वैकेंसी आगे चली जाती है तो डेफिनेटली आपको जो वो फ़ायदा मिल सकता है, ठीक है। तो वो लोग भी आप तैयारी जो वो कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा रीट 2021 की विज्ञप्ति जो है वो बहुत जल्द आ जाएगी। तो मेरे हिसाब से मैंने आप सभी की बातों का जवाब दे दिया होगा कि फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी कौन करे, 2nd grade की कौन करे और रीट की कौन करे। फ़र्स्ट ग्रेड में जो जॉब लगे हुए हैं वो कर लें, आर्ट्स वाले बच्चे जो है वो कर सकते हैं। 120 या 125, 125 से ज़्यादा जिनके अंक हैं, है ना, 120 से ज़्यादा अंक जिन रीट में 120 से ज़्यादा हैं वो फ़र्स्ट ग्रेड ट्राई करें आर्ट्स वाले, ठीक है। साइंस वालों के लिए 2nd grade ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि वैकेंसी वहाँ ज़्यादा आएगी। 120 प्लस वाले रीट में जो 21 में आए थे, 120 से कम है उनके लिए मैं मेरी तरफ से रीट 2022 को सजेस्ट करूँगा, बाकी आपकी इच्छा है देखिए, है ना। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको देखनी चाहिए और इन्हीं के आधार पे अपना डिसीजन आपको लेना चाहिए, ठीक है। मोटी मोटी बात मैंने यही बताई है कि 120 से ऊपर अंक हैं और अगर आप आर्ट्स में से हैं तो आप फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करें। अगर आप जो वो 120 से ऊपर अंक हैं, साइंस से हैं, तो आपको 2nd grade की तैयारी करनी चाहिए। अगर आप फ़र्स्ट ग्रेड करना चाहते हो वो आपकी इच्छा है, ठीक है। जैसे मैथमेटिक्स वालों के लिए फ़र्स्ट ग्रेड 2nd grade दोनों कर सकते हैं। बायोलॉजी साइंस वालों के लिए अगर एक प्रकार से देखें तो वैकेंसीज कम है, इसलिए 2nd grade ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो कुछ ऐसी बातें हैं। इसके अलावा साथियों रीट की तैयारी तो 120 से जो कम अंक लेके आए हैं रीट 2021 में उनको ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। और यही बातें बस। इसके अलावा अगर बात करें थोड़ी सी और कि Rpsc 2nd grade पहले आएगी, रीट पहले आएगी या फ़र्स्ट ग्रेड पहले आएगी। अब देखिए रीट की तो डेट भी एक प्रकार से अपने को गवर्नमेंट दे चुकी है चौदह चौदह और पंद्रह मई। बाकी मुझे लगता है कि फ़र्स्ट ग्रेड जो है वो रीट के जस्ट पहले या जस्ट बाद में जो है वो हो सकती है फ़र्स्ट ग्रेड, इस हिसाब से अगर अपन देखें तो, ठीक है। और अगर बात करें 2nd grade की तो उसकी पहले भी ये चर्चा थी कि फ़र्स्ट ग्रेड के जस्ट फ़र्स्ट ग्रेड के कुछ दिनों बाद जो वो 2nd grade की विज्ञप्ति आएगी। तो मुझे नहीं लगता कि मई से पहले आपकी 2nd grade की एग्जाम होगी, रीट के पहले आपकी 2nd grade की एग्जाम होगी। अगर मई में रीट होती है तो उससे पहले आपकी 2nd grade की एग्जाम होने की संभावना न के बराबर है, ठीक है। हालाँकि मई में काफ़ी सारे शेड्यूल्स होते हैं बोर्ड के भी, B S C R Ajmer जो वो एग्ज़ाम लेता है आपके बच्चों का दसवीं बारहवीं में है ना, तो वो एग्ज़ाम्स भी रहेंगे बोर्ड के। कब अब कैसे मेंटेन किया जाएगा ये पता नहीं, बट हो सकता है किया जा सकता है, कोई बड़ी चीज़ भी नहीं है। दो दिन एग्ज़ाम रखी है इस, इस, इस बार, इसका मतलब है कि अलग अलग पारियों में एग्ज़ाम होंगे, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। और डीपी जालोरी जी ने पहले भी बोला था कि अगली बार जब भी रीट का एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा तो वहाँ पर आपको एक दिन में ही दोनों पे, एक दिन में ही पेपर नहीं होंगे, वहाँ दो दिन में पेपर लगेंगे। और हो भी सकता है कि रीट 2022 का एग्ज़ाम 14 और 15 मई को हो जाए, उसके बाद में कुछ समय बाद में या कुछ महीनों के बाद में आपकी नब्बे दस के हिसाब से मेरिट बना दें, या फिर नई जो शिक्षा नीति है वो लागू कर दें, या फिर सेकंड पेपर भी ले लें, तो वो तो आगे की बातें हैं। बट रीट हाँ हो सकती है चौदह और पंद्रह मई को, कोई इसको नकार नहीं सकता। मेरे अकॉर्डिंग मैंने आपको बातें बता दी हैं, ठीक है। बाकी /2nd grade mathematics का कोर्स हमने एप्लीकेशन पर लॉन्च कर रखा, आप ले सकते हैं, देख सकते हैं। बिल्कुल शानदार मैटर दिया गया है, मात्र ग्यारह सौ रुपये में। देखिए लोग आठ आठ नौ नौ अठारह अठारह हज़ार रुपये ले रहे हैं, उसमें भी आपको मौके मिलते हैं वीडियो देखने के, दो दो चार चार, यानी कि चार बार से ज़्यादा आप एक वीडियो को नहीं देख सकते। आप हमारे एप्लीकेशन में अनलिमिटेड टाइम देख सकते हो और मात्र ग्यारह सौ रुपये में बेस्ट चीज़ें आपको मिलेंगी, वीडियोज़ मिलेंगे, ई नोट्स मिलेंगे, यानी कि सीट्स मिलेंगी, नोट्स नहीं सीट मिलेंगे आपको प्रत्येक टॉपिक की, और टॉपिक वाइज टेस्ट भी आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा जो रीट 2022 है, एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रीट 2022 के लिए काफ़ी सारे मैसेज अभी से आ गए हैं और कोर्स जल्दी आप अपन लेके आएंगे। देखिए जो लोग रीट 2022 की तैयारी बिल्कुल फ्री में करना चाहते हैं उनके लिए मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि आपको एक रुपया किसी को देने की आवश्यकता नहीं है, न मुझे, न किसी कोचिंग को, न किसी को देने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप रीट साइंस मैथ से दे रहे हैं, अगर आपकी सेकंड लैंग्वेज संस्कृत है, इंग्लिश मैंने नहीं पढ़ाई है, न इस बार पढ़ाऊंगा। बाकी साथियों आपकी पूरी साइकोलॉजी कंप्लीट करवा रखी है टॉपिक वाइज बहुत अच्छे से, पूरी साइंस कंप्लीट करवा रखी है, पूरी हिंदी, पूरी मैथमेटिक्स, पूरी संस्कृत आपको कंप्लीट मैंने खुद ने करवाई है। मैटर भी उसी में से आया है और इस बार भी आएगा। तो वीडियो लेक्चर्स अगर आपको देखने हैं यूट्यूब पे सारे फ्री पड़े हैं, देख लीजिए। हाँ, इस बार जो नए सिरे से तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल न्यू वीडियोस देखना चाहते हैं, हर चीज़ के नए वीडियोस, कुछ नई चीज़ें उसमें ऐड कर लेंगे हम लोग, ठीक है, तो उनके लिए मैं ज़रूर से ज़रूर कोर्स देखिए लॉन्च करूंगा। और ये जो कुछ लोग कमेंट करते हैं कि एक प्रकार से अभी वेद वेद कुछ ऐसे नाम याद नहीं है, ऐसे लोगों को हालांकि मैं चैनल से हटा भी देता हूँ कि आ गए वो क्या कोर्स बेचने वाले हैं, कुछ ऐसे ऐसे मतलब कमेंट आते हैं। तो देखिए बात ऐसी है कि जब फ्री में आपको मैटर करवाया गया था तब ऐसा बोलने वाले लोग नहीं मिलेंगे आपको, बट थोड़ा सा भी आप पेड कर देते हो। अब ये तो है नहीं कि एप्लीकेशन फ्री में चलता है, सर्वर लगता है भाई उसके लिए, उसको चलाने के लिए सर्वर की फ़ीस देनी पड़ती है हर महीने। आपको नहीं पता इन चीज़ों के बारे में, जब आप करोगे तब पता चलेगा कितनी मेहनत लगती है, या आपको नहीं पता। और फ्री में पढ़ना है, ज्ञान देने से ज़्यादा अच्छा है कि आप मेरे जो फ्री वीडियोज़ पढ़े ना यूट्यूब पर, वो देखें और पढ़ें, नौकरी लगी है आप, है ना। इन बातों में कुछ नहीं रखा है, ठीक है। तो फालतू के कमेंट्स यहाँ भी करने की देखिए आवश्यकता नहीं है, जो बातें मैंने आपको बताई हैं। और बाकी निश्चित तौर पे रीट 2022 के लिए कोर्स लॉन्च किया जाएगा, बेहतरीन आपको सबसे बेहतरीन मैटर दिया जाएगा। मैं फिर से बोलूँगा, गारंटी है मेरी सिलेक्शन, आप, आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा, बस मेरे अनुसार आपको पढ़ना पड़ेगा। साइंस मैथ वालों के लिए रामबाण ये चैनल है, सबसे बेस्ट है, ये फिर से बोल रहा हूँ, बड़ाई नहीं कर रहा मैं अपनी। साथियों आप कंपैरिजन करके देख सकते हैं। लास्ट रीट 2021 में बड़े-बड़े कोचिंग्स को छोड़ करके उनका कोर्स लिए हुए जो बच्चे थे, उन्होंने फिर इसी यूट्यूब चैनल पर फ्री में पढ़ करके 125, 130, 143 और 146 नंबर जो आए हैं हाईएस्ट नंबर, उनका वीडियोस भी अपने चैनल पर आप देख लीजिएगा, उनका वीडियो भी आपको पता चल जाएगा कि मैटर कैसा दिया गया है यहाँ। इससे भी जो मैटर अभी दिया है उससे भी शानदार मैटर इस बार भी दिया जाएगा। जो कोर्स ज्वाइन करेगा उसको मिलेगा फ्री में देखने के लिए। आप यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हैं, बिल्कुल फ्री में पढ़ें, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा आपको बातें सारी समझ में आ गई होंगी। और दूसरी बात यह है कि जो भी बच्चे हैं रीट 2021 में जिनके 120 से 125 से ऊपर नंबर आए हैं इस चैनल से पढ़ के, है ना, तो वो ज़रूर से ज़रूर rpscexamswithak नाम से जो at the rate gmail dot com इसके ऊपर email ज़रूर करें। मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपका लगभग थोड़ा बहुत क्लियर ज़रूर हुआ होगा कि किसको किस चीज़ की तैयारी करनी चाहिए। आप लोग कोर्स के लिए पूछ रहे हैं, इसलिए मैंने कोर्स का भी आपको बता दिया है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपके लगभग डाउट क्लियर हो गई होंगे। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है तो वो कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं। अच्छा, एक और बात है कि बच्चे ये बोलते हैं कि सर आपने रीट 2021 को पचास हज़ार करने की मांग नहीं उठाई। अरे मैं कौन होता हूँ यार मांग उठाने वाला? गवर्नमेंट है वो आपके पद बढ़ा सकती है, घटा सकती है, मैं थोड़ी कर सकता हूँ ये चीज़। मेरा काम है पढ़ाना, है ना, वो मैंने आपको बहुत अच्छे से किया। आगे भी ये जो मेरा कार्य है पढ़ाने का वो मैं करूँगा। और दूसरी एक और बात कि सबसे बड़ी कोचिंग जो राजस्थान की है वो आपके समर्थन में उतर के आई थी पचास हज़ार पद करने के लिए, ठीक है। बट कल जैसे ही रीट 2022 की घोषणा हुई, सबसे पहले उसी कोचिंग का वीडियो भी आपके सामने आया कि बड़ा तोहफा बेरोजगारों को, है ना। तो ये जो ऐसी चीज़ें हैं न तो मैं कर सकता हूँ, देखिए, न मुझे कोई राजनीति का शौक है, तो मेरा कार्य जो पढ़ाने का वो मैं कर रहा हूँ निश्चित रूप से और आगे भी करता रहूँगा। आपको पढ़ना है तो जुड़िए, नहीं पढ़ना है तो देखिए आप भी अपने हिसाब से फिर देख सकते हैं, मुझे कोई उसमें आपत्ति देखिए है नहीं, है ना। और ये इसलिए बोलना थोड़ा ज़रूरी था क्योंकि बार बार बच्चे मैसेज करते रहते हैं। देखिए मैं न तो इसके पक्ष में हूँ कि पचास हज़ार की जाए, न मैं इसके पक्ष में हूँ कि पचास हज़ार न की जाए। मेरे, मेरी तरफ से कर दीजिए, मुझे क्या फ़र्क पड़ता भाई। लेकिन एक बात आप ये भी देखिए कि जो बच्चे अभी बी, अपने बीएड सेकेंड ईयर में हैं या फिर बच्चे और जो बेरोज़गार बैठे हैं जिनके अच्छे अंक नहीं आए, क्या वो लोग ये नहीं चाहते कि नई वैकेंसी आए? क्या उनको वो ये नहीं चाहेंगे कि मौका उनको ना मिले? भाई चाहेंगे डेफिनेटली, उनको तो मौका मिलने के लिए वो तो बैठे ही हैं, जाहिर सी बात है। और अगर एक इस भर्ती में अगर तीस हज़ार से पद अगर कर दिए जाते पचास हज़ार, तो डेफिनेटली साथियों ये बीस हज़ार की जो भर्ती होगी आगे इसमें भी और फ़र्स्ट ग्रेड में भी बच्चे धरने पर बैठ जाएंगे फिर पोस्ट बढ़ाने के लिए। रीट 2018 में जो पद बढ़े थे वो गवर्नमेंट ने अपने आप बढ़ाए थे, ऐसे ही 2nd grade में जो पद बढ़े थे वो गवर्नमेंट की तरफ से अपने आप बढ़े थे, बट यहाँ पे गवर्नमेंट मूड में नहीं है बढ़ाने के, तो मैं कौन होता हूँ उसको कहने वाला। अगर बढ़ाती है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बढ़ाती है तो बहुत अच्छी बात है, फिर भी बच्चे सारे तो सेलेक्ट होंगे नहीं, तो गवर्नमेंट है वो अपने हिसाब से चलती है, ऐसे भावुक होने से कुछ नहीं होता है ना। तो थोड़ी सी आप समझिए और देखिए जिन लोगों का राजनीति से वास्ता है वो इस तरीके की के कार्य जो वो करते हैं। बाकी न मेरा कार्य ऐसा कुछ है, मैं सिर्फ पढ़ाने के लिए हूँ यहाँ पे, बाकी चीज़ों से मैं बिल्कुल भी दूर रहने की कोशिश करता हूँ। तो आप पढ़िए, देखिए पढ़ाई में आपको कहीं पे भी मैटर में आपको कमी नहीं मिलेगी, अच्छा मैटर दिया जाएगा, आपका सिलेक्शन जो वो डेफिनेटली होगा। अगर मैं जिस तरह से आपको पढ़ा रहा हूँ, जैसे बोलता हूँ वैसे अगर आप करते हो तब, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। जल्द ही आपके लिए रीट 2022 के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो भी आपको मिल जाएगा, कैसे आपको तैयारी करनी है, क्या करना चाहिए, कौन सी बुक्स लेनी है, किस बुक से, कौन सी बुक से अपन पढ़ाएंगे। पिछली बार जो आपको मैंने बताया था, जिन बुक्स के बारे में आपको बताया था, उन बुक्स को पढ़ करके लोगों ने टॉप भी किया साथियों। इस बार आप कर सकते हो अगर जुड़ोगे तो, आपकी इच्छा है, ठीक है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।